हेलो मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं गारंटी देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके होश उड़ने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में कुछ ऐसी रहस्यमयी बातों के बारे में बताया गया है जो शायद आप नहीं जानते थे। और ऐसे में आप लोगों के जीवन में यह जो जनवरी 2024 का महीना आने वाला है, यह आप लोगों के जीवन की सभी प्रकार के कष्टों का निवारण करने वाला है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप लोगों के लिए जनवरी का महीना कैसा रहेगा। जनवरी के महीने में आप लोगों के जीवन में कौन सी खुशियां दस्तक देने वाली हैं तथा कौन सी परिस्थितियों का सामना आपको करना पड़ेगा, कौन सी तारीख, कौन सा दिनांक आपके लिए बेहतर है और अच्छे कार्यों को करने के लिए कौन सा दिन अच्छा रहेगा, शुभ रहेगा, कौन से कार्य करने से आपको सबसे ज़्यादा सफलता मिल सकती है और जनवरी के महीने में कौन सा कार्य आप शुरू कर सकते हैं, आपका व्यापार कैसा चलेगा, आपके लव लाइफ के बारे में, आपके करियर के बारे में, आपसे जुड़े उन तमाम तथ्यों के बारे में विस्तार से बताएंगे कि आखिर क्यों आप लोगों के जीवन में धन की कमी है, लव लाइफ आपकी अच्छी क्यों नहीं है, आपके घर परिवार में खुशियां क्यों नहीं है, क्यों नकारात्मकता बैठी हुई है, पारिवारिक माहौल लगातार क्यों बिगड़ रहे हैं, रिश्तों में खटपट क्यों हो रहा है और रिश्ते आपके अच्छे क्यों नहीं हो रहे हैं। इन सभी टॉपिकों पर हम आपको विस्तार से बताएंगे और ऐसे में आपको उन तमाम तथ्यों के बारे में विस्तार से बताएंगे जो कि आपके जनवरी के महीने को काफ़ी लाभकारी बना सकता है। वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है मित्रों, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। आपको बताएंगे कि कौन सी सावधानियां भी आपको जनवरी के महीने में रखनी है और कहां आपको निवेश भी करना है। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कहां निवेश करने से आपको फ़ायदा होगा, व्यापार में आ रही अड़चनें कैसे दूर कर सकते हैं, व्यापार का विस्तार कब तक हो पाएगा, इन सभी के बारे में विस्तार से बात करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आपको बताने चाहेंगे कि आपको बताते में मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। मैं काफ़ी खुश हूँ क्योंकि इस महीने आपको आपकी आमदनी में काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। आपके भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी होती हुई देखने को मिल सकती है। मित्रों, जीवन में सभी जरूरी कार्य को सही समय पर आप करने वाले हो। इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि आप जो हैं अपने व्यापार के क्षेत्र में काफ़ी हद तक उन्नति हासिल कर पाओगे। जनवरी का महीना आपके लिए सर्वोपरि रहेगा, काम ही काम रहेगा। न केवल आपके आर्थिक क्षेत्र में, तार्किक क्षेत्र में आपकी तरक्की मिलने के आसार बन रहे हैं। आपको धन कमाने के नए स्रोत मिलेंगे जिससे आपकी अस्थायी संपत्ति में वृद्धि होगी। इस महीने आपका रुका हुआ कार्य पूरा होगा जिससे भी आपका मन प्रसन्न रहेगा। यदि आप कोई नया कार्य आरंभ करना चाहते हैं तो यह समय उत्तम रहेगा। यह महीना आपके वाहन सुख की भी प्राप्ति करवाने वाला है। आपके धन की बचत करने में आप सफल रहेंगे। आपको कोई नया ऑफर मिल सकता है जिससे आपको फायदा मिलेगा। आपको फैमिली एवं फ्रेंड का, दोस्तों का पूरा सहयोग मिलने वाला है। दिसंबर मित्रों, जनवरी के महीने में आपके लिए नई खुशियां आपको मिलने वाली हैं। शिक्षा के क्षेत्र से जो भी जातक जुड़े हुए हैं उन सभी लोगों को अच्छा प्रदर्शन, अच्छा मार्गदर्शन प्राप्त होने की संभावना बन रही है। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के लव लाइफ के अवसर भी प्राप्त होंगे। लाइफ पार्टनर से आपको भरपूर प्रेम और सहयोग प्राप्त होगा। संतान सुखों की प्राप्ति होंगी। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन में 1 जनवरी से आपकी सभी परेशानी का अंत होने वाला है। आप किसी बड़े से प्रोजेक्ट में हिस्सा ले सकते हैं। बेरोजगारों को जॉब मिलने की पूरी पूरी संभावना नजर आ रही है। इस अवधि में बड़ी सफलता हासिल के करने के योग बन रहे हैं। परिवार में सुख शांति का माहौल बना रहेगा। कोई खास काम आपका पूरा होने से आप काफ़ी खुशी महसूस करेंगे। तरक्की हासिल करते हुए आगे बढ़ेंगे। मित्रों, आपको सलाह दी जा रही है कि आप किसी के बहकावे में आकर कोई महत्वपूर्ण फैसला न लें। आप अपना बुद्धि विवेक का उपयोग करें। जहां तक हो सके अपने परिवारजनों के साथ सलाह मशवरा करके ही किसी भी कार्य को करें। इससे आपको फायदा होगा। आप काफ़ी धनवान बन पाओगे। यह महीना आपको मालामाल करके जाने वाला है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि 15 जनवरी से 21 जनवरी यह समय कुछ ऐसे शुभ समाचार देखने को मिलेंगे जिनसे कि आप काफ़ी हतोत्साहित होंगे। बहुत बड़ी खुशखबरी, बहुत ज़्यादा उत्साहित हो सकते हैं। मित्रों, अगर आप अपना व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो दोस्तों यह महीना आपके लिए बेहतर रहेगा। आपको बताना चाहेंगे कि सभी प्रकार की विनाशकारी शक्तियां समाप्त हो जाएंगी और आपको सफलता अवश्य प्राप्त होंगी। मित्रों, आप जो आप जो है ना वाणी पर नियंत्रण रखें और आप अपने क्रोध को नियंत्रित रखें। क्रोधित अवस्था आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है, इसलिए आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। परिवार में माता-पिता का सहयोग आपको सबसे अधिक मिलेगा। व्यापार के क्षेत्र में आप नए कीर्तिमान स्थापित करेंगे। व्यापारिक दृष्टि से आपको नई खुशखबरी मिलने के योग बन रहे हैं। अचानक आपको व्यापार में काफ़ी ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। यह समय आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। भगवान आपके ऊपर सबसे ज़्यादा दया दृष्टि बनाए रखेंगे। दुश्मन आपके पास भी नहीं आएगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। परिवार के बड़े बुजुर्गों की बात मानने से आपको लाभ मिलने वाला है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आपको सावधानी पूर्वक चलना होगा। जनवरी का महीना आपके लिए लव लाइफ के बारे में आपको बताना चाहेंगे तो आपको अपना खोया हुआ प्रेम फिर से मिलने वाला है। मनोरंजक आनंद और आप अपना प्यार, तीन चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें आप अभी मिस कर रहे हैं। मनोरंजन, आनंद और अपना प्यार, ये तीनों के तीनों चीज़ें आपको जनवरी में मिलने वाली हैं। आप अपने प्रेमी को यह एहसास करवाना ना भूलें कि आप उनके लिए कितने महत्वपूर्ण हैं और वह आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आपको आपका खोया हुआ प्रेम, बिछड़ा हुआ प्रेम इस महीने मिल सकता है। आप जीवन में जिस राह पर चल पड़ोगे उनमें आपको सफलता मिलने वाली है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि जब कोई आपको अपने दिल की बातों को बताता है, इसका मतलब है कि वह आपके प्रति आकर्षित है। ऐसे में आप भी उन्हें स्वयं को महसूस करवाने की अनुमति दें। आपके प्रेम भरी ज़िंदगी की सफलता का दिन आ चुका है। आपके द्वारा की गई कोशिशें आपके प्रेम को, प्यार को मजबूत करती हुई दिखाई देंगी। यह न केवल आपकी आपसे समझ बढ़ाएगी, बल्कि खुशनुमा प्यार भरी ज़िंदगी के नए आयाम को खोलने वाली हैं। आप सही रास्ते पर आगे बढ़ते हुए बहुत दूर तक चले जाओगे। पैसों की आर्थिक स्थितियां, पैसों की आर्थिक तंगियां आपको इस महीने थोड़ी सी झेलनी पड़ सकती हैं। व्यापार और नौकरी पेशे में आपको सफलता प्राप्त होने वाली है। परिवार की तरफ से आपको खुशियां भी मिलेंगी और आप लोगों के जीवन की सभी प्रकार की परेशानियों का हल होने वाला है। आपकी आर्थिक पक्ष मजबूत रहने वाले हैं। आने वाला समय आपके लिए खुशियों की सौगात लेकर आने वाला है। व्यापार के क्षेत्र में किया गया प्रयास निश्चित तौर पर सफल होगा और सामाजिक क्षेत्र में अधिक सक्रिय रहेंगे। आपके लिए आने वाला समय बेहद शुभ रहने वाला है। बेरोजगार युवाओं को अच्छी नौकरी मिलने के योग नजर आ रहे हैं। जो लोग नौकरी पेशे वाले हैं उनको सफलता के बहुत से अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। अचानक आपके जीवन में होने वाले बदलाव आपके लिए खुशियों को लेकर आएंगे। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए उन लोगों को अच्छा मार्गदर्शन प्राप्त होने की प्रबल संभावना बन रही है। व्यापार में बस आपसे खुश रहें। जो कार्य आपके पूरे नहीं हुए थे वो भी अब पूरे होने वाले हैं। रुका हुआ धन आपको वापस प्राप्त होने वाला है। आप कोई नया बिजनेस खोलना चाहते हैं तो मित्रों वह भी आप खोल सकते हैं। आपको मुनाफा अधिक होगा। अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। आपको बताना चाहेंगे कि जनवरी का महीना आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होने वाला है। आपके जो भी अपने कार्य हैं उन सभी कार्यों को पूरा कर सकते हैं। आप अपने कार्य को हाथों में, जिस भी कार्य को अपने हाथों में लोगे, स्पर्श करोगे, वह सफलतापूर्वक समय के साथ पूरा हो सकता है। आप 28 या 29 जनवरी को जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं। यह दिन आपके लिए मनोरंजक के कार्य क्षेत्र में बीतने वाला है। आप अपने जीवन में उन सभी दुखों से दूर हो पाओगे, दुखों से आप दूरी बना सकते हैं। मित्रों, राह में आ रही सभी बाधाएं दूर होंगी तथा आप सुखी संपन्न जीवन को जी सकोगे। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माँ विंध्यवासिनी, जय माँ दुर्गा, जय माँ भद्रकाली अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माँ विंध्यवासिनी।